दोस्तों, आज मैं आपको त्योहार के लिए बहुत ही बढ़िया 40 मिनट में थाली बनाना बताऊँगी। इस थाली को देखते ही आपके परिवार के लोग खुश हो जाएँगे। तो चलिए हम देखते हैं कि बहुत ही बढ़िया और शानदार थाली 40 मिनट में कैसे बनती है। तो शुरुआत करेंगे हम भिंडी से, जिसके लिए एक पैन में डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग, एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच जीरा और सबको हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। भुनने के बाद इसमें डालेंगे एक बारी कटी हुई प्याज और प्याज को हमें चलाते हुए अच्छे से भूनना है। जब तक प्याज यहाँ पर हमारी भून रही है तो हम दही बड़े की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कप धुली हुई मूंग की दाल को 20 मिनट के लिए गुनगुने पानी में भिगो के रखा था और उसके बाद मैंने दाल को पीस लिया है। पीसने के बाद इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच इनो, साथ ही साथ डालेंगे एक चौथाई चम्मच नमक और दोनों को हमें अच्छे से मिला लेना है। इसको हमें बहुत ज़्यादा देर तक नहीं फेंटना है, बस इतना फेंटना है कि ये सारी चीज़ें अच्छे से दाल में मिल जाएँ। दाल हमारी अच्छे से फिट गई है, इसको रख देंगे हम साइड में और प्याज को हम चेक कर लेते हैं। प्याज भी अच्छे से भुन गई है, इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर। सबको हम प्याज में अच्छे से मिला देंगे। हमें यहाँ पर इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना चलाना है कि सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएँ। सारी चीज़ें मिलने के बाद इसमें डाल देंगे हम कटी हुई 250 ग्राम भिंडी और साथ ही साथ डालेंगे आधा चम्मच नमक। और अब हमें भिंडी में मसालों को अच्छे से मिला लेना है। और अब हम पैन को कवर कर देंगे और गैस का फ्लेम लो करेंगे। लो फ्लेम पे भिंडी को हम पकने के लिए छोड़ देंगे। जब तक भिंडी पक रही है, साइड में मैंने दूसरी गैस पे तेल को गरम कर लिया है। गरम गरम तेल में चम्मच की मदद से हम बड़ों को इस तरीके से तोड़ेंगे और तोड़ने के बाद मैंने गैस का फ्लेम लो किया है। लो फ्लेम पे हम बड़ों को तलेंगे। तो बड़ों को हम अभी इनको तेल में इसी तरीके से छोड़ देंगे और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फूल रहे हैं। फूलने के बाद अब हम इनको पलट देंगे और उलटते पलटते हुए सुनहरा कलर होने तक इनको हम तल लेंगे। बड़े यहाँ पर हमारे तल गए हैं तो इनको हम तेल से निकाल कर साइड में मैंने एक बाउल में पानी रखा है, पानी में हम डाल देंगे और इन बड़ों को हम लगभग एक मिनट तक पानी में इसी तरीके से छोड़े रहेंगे। एक मिनट में बड़े अच्छे से गल जाते हैं तो एक मिनट बाद इनको हम पानी से निकाल लेंगे। भिंडी को पकते पकते पाँच मिनट हो गए हैं तो इसको हम एक बार चला देते हैं और चलाने के बाद इसको हम फिर से कवर कर देंगे और पाँच मिनट तक और पकने के लिए छोड़ देंगे। जब तक सब्जी पक रही है तो चटनी तैयार कर लेते हैं। एक जार में डालेंगे एक कटा हुआ टमाटर, चार हरी मिर्च, पाँच लहसुन की कलियाँ, ताज़ा हरा धनिया, आधा चम्मच नमक और सबको कर लेंगे बारीक ग्राइंड।
चटनी यहाँ पर हमारी बन गई है। अब तैयार करेंगे दही बड़ों के लिए मीठा दही। तो मैंने यहाँ पर ये एक कप ताज़ा दही लिया है और दही में डालेंगे हम चार चम्मच पिसी हुई चीनी और चीनी को हमें दही में अच्छे से फेंट लेना है और इसको हम तब तक फेंटेंगे जब तक कि जो दही है अच्छे से स्मूथ ना हो जाए। दही यहाँ पर हमारा रेडी हो गया है, इसको रख देंगे हम साइड में और चलिए हम भिंडी चेक कर लेते हैं। दस मिनट हो चुके हैं, भिंडी यहाँ पर हमारी बन के तैयार हो गई है। तो भिंडी को चेक करने के लिए थोड़ी सी भिंडी लीजिए और दबा के देखिए, ये देखिए भिंडी अच्छे से पक चुकी है। गैस को करेंगे हम बंद और इसको रख देंगे हम साइड में। अब तैयार करेंगे खीर। तो खीर बनाने के लिए मैंने आधा लीटर दूध को गर्म होने के लिए रख दिया है और साथ ही साथ मैंने दूसरी गैस पे रखा है कुकर, क्योंकि हम तैयार कर रहे हैं मटर पुलाव। तो कुकर में डालेंगे हम दो चम्मच शुद्ध देसी घी। आप चाहें तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और जीरे को अच्छे से भून लेंगे। जीरा भूनने के बाद इसमें डालेंगे एक कप भीगे हुए बासमती चावल। साथ ही साथ डालेंगे हम एक चौथाई कप मटर। और अब हमें चावल और मटर को जीरे में अच्छे से मिलाना है। और अब डालेंगे इसमें एक कप पानी। साथ ही साथ डालेंगे एक चौथाई चम्मच नमक और मिला देंगे अच्छे से। और अब हमें कुकर को बंद करके एक सीटी आने तक पुलाव को पकाना है। साथ ही साथ यहाँ पर जो दूसरी गैस पे हमने दूध रखा था, दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप भुनी हुई सेवइयाँ। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि दूध जब अच्छे से उबल जाए तभी आप इसमें सेवइयाँ डालें, नहीं तो ये जो सेवइयाँ की खीर है आपकी फट जाएगी। और अब हमें इनको मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट तक अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पर कुकर में भी एक सीटी आ गई है, गैस को कर देंगे हम बंद। अब तैयार करेंगे पनीर की सब्जी। तो एक कढ़ाई में डालेंगे हम चार चम्मच तेल और तेल को कर लेंगे अच्छे से गरम। गरम तेल में डालेंगे दो तेज पत्ता, थोड़ी सी दालचीनी, एक चम्मच जीरा। सबको हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें डालेंगे टमाटर और प्याज का पेस्ट। यहाँ पर मैंने दो टमाटर और एक प्याज को पीस के पहले से ही रखा हुआ था और अब हमें इस पेस्ट को लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनना है। जब तक पेस्ट हमारा पक रहा है तो हम खीर को चेक कर लेते हैं। सेवइयाँ यहाँ पर हमारी पक गई है और इसको पूरा पाँच मिनट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप चीनी और चीनी डालने के बाद इसको हमें हाई फ्लेम पे चलाते हुए लगभग एक मिनट तक उबालना है। चीनी अच्छे से घुल गई है तो इसमें डाल देंगे थोड़ी सी केसर की पत्तियाँ, थोड़े से कटे हुए पिस्ता। खीर यहाँ पर हमारी बन गई है। गैस को कर देंगे हम बंद और पैन को रख देंगे हम साइड में। टमाटर प्याज का पेस्ट यहाँ पर हाफ भुन चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। ये जो पनीर की सब्ज़ी हम एकदम बेसिक मसालों के साथ बना रहे हैं, जो कि घर में आसानी से मिल जाएँ। सारे मसालों को हमें पेस्ट में अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद इसको हमें लगभग दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भूनना है। जब तक मसाला हमारा भुन रहा है तो हम पूड़ी के लिए आटा तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर लिया है मैंने दो कप गेहूँ का आटा और आटे में डाला है एक चम्मच तेल। तेल को अच्छे से मिला देंगे और मिलाने के बाद पानी डालकर हम पूड़ी के लिए डो तैयार करेंगे। तो पूड़ी के लिए जो डो है हम थोड़ा सा टाइट मल लेंगे। तो आटा यहाँ पर हमारा अच्छे से गूंद गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल और तेल डालकर इसको हमें अच्छे से स्मूथ कर लेना है। तो इसको कवर करके रख देंगे हम साइड में और यहाँ पर पनीर का मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। इसमें डालेंगे हम 100 ग्राम पनीर और पनीर को मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसमें डाला है मैंने एक कप पानी, आधा चम्मच नमक और अब हमें कढ़ाई को ढक के सब्ज़ी को एक उबाल आने तक पकाना है। तो सब्ज़ी में यहाँ पर उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक चम्मच कसूरी मेथी, मिला देंगे अच्छे से। मिलाने के बाद सब्ज़ी यहाँ पर हमारी बन चुकी है, इसको रख देंगे हम साइड में। और हम चलिए पुलाव को चेक कर लेते हैं। तो पुलाव भी यहाँ पर हमारे अच्छे से बन गए हैं। चम्मच की मदद से एक बार चला देंगे और अब डाल देंगे खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। कुकर को रख देंगे हम साइड में। अब बारी है रायते की। रायते के बिना तो थाली अधूरी है। तो यहाँ पर मैंने दो कप ताज़ा दही लिया है और दही को कर लेंगे हम अच्छे से स्मूथ। अब डालेंगे तीन चम्मच बूंदी। बूंदी यहाँ पर मेरी ये जो है नमकीन है तो यहाँ पर डाला है मैंने एक चौथाई चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, मिला देंगे अच्छे से। और अब डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। रायता यहाँ पर हमारा हो गया है तैयार, इसको रख देंगे हम साइड में। और चलिए अब हम थाली को लगा लेते हैं। दोस्तों, पूड़ी जो है वो गरम गरम अच्छी लगती है तो पहले हम अपनी थाली लगा लेते हैं। थाली में डाली मैंने यहाँ पर ये पनीर की सब्ज़ी और भिंडी की सब्ज़ी और साथ ही साथ डालेंगे अपनी खीर। वाह, कितनी बढ़िया लग रही है। और डालेंगे बूंदी का तैयार किया हुआ रायता और इसमें डालेंगे ऊपर से गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर और लगाएँगे अपने डिलीशियस मूंग दाल के दही बड़े और बड़ों के ऊपर डालेंगे खूब सारा मीठा दही। तो दही खूब सारी मात्रा में डालेंगे, इसी से ही इनका टेस्ट बढ़िया आता है। और अब डालेंगे हम थोड़ा सा सफ़ेद नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर। रखेंगे थाली में मटर पुलाव, हरी चटनी और साथ ही साथ रखेंगे कटी हुई प्याज। अब तैयार करेंगे हम गरम गरम पूड़ियाँ। तो डो में से लेंगे हम छोटा सा पोर्शन और इनकी बनाएँगे हम छोटी छोटी सी लोइयाँ और लोइयों के बनाएँगे हम पेड़ा।
और अब हम बेलन की मदद से बेलते हुए गोल गोल पूड़ी बना के तैयार करेंगे। आपको एक बार में जितनी पूड़ियाँ बेलनी है उतनी पूड़ियाँ आप बेल सकते हैं। तो अब हम इनको तलेंगे, तो उससे पहले हम पापड़ तल लेते हैं, क्योंकि पापड़ बिना तो थाली अधूरी है। पापड़ को मैंने यहाँ पर तल लिया है और अब हम इसी तेल में डालेंगे बिली हुई पूड़ी और पूड़ी को हमें अच्छे से तलना है। ये देखिए पूड़ी यहाँ पर अच्छे से फूल गई है और पूड़ी को रखेंगे हम अपनी तैयार की हुई थाली में। आशा करती हूँ आपको मेरी ये थाली ki recipe पसंद आई होगी। तो इस थाली को आप त्योहार पर जरूर बनाएं। जल्द ही मिलेंगे आपसे नई थाली के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्ते।